मझर कि फेश्ने का धिजिटे का खेले डूस्तों मज़े आ गया सूर। हडोankा ज़ेश्च क्भाविगे पकंगे और कि फीर किया गया है तो मद्लब हैंने इंडिया के। ना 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 मैं बात कर रहा हूँ जैशा की उनके मास्टर स्टोक की मेरी शॉट ने देखी कि आप लोगों ने मैंने मैच शुरूँ से जस्ट पहली जो है बनाई थी उसे मैंने बताया था कि भईया मुझे तो पूरा-पूरा शक लग रहा है कि जैशा ने ये स्कृप लिखी है कि इंडिया और जिंवाफवे की सीरीज चल रही है तो इंट्रस्ट तो किसी को होगा नहीं उसमें जो बिल्कुली डाई हार्ड फैंस हैं इंडिया के जो कि कोई मैच नहीं छोड़ते हैं इंडिया का सिरफ वही लोग देखेंगे बट बाकी जितने लोग हैं वो कहां मै अधरे स्कोर रीड कर लेते वाधिका एक और मैच रढए इंडिया ने जिम्वाफवे को कि तो उन्युनने क्या सोचा वहा पहला ही मैच जो है जितने लिया इंडिया से मैच में जो की सपैसली सब्सक्राइब ने कोस्टी चुटप प λέ मिलकू और हैं zinvalve team में जिसने की इंडिया team को हरा दिया तो बस जैसा में अपनी script लिघ दी zinvalve को कह दिया कि भाया पहला match तुम जीतों मेच हम जीतेंगे हो गए script तैयार हो गया पूरा match तैयार पर कुछ बाद कर लेते हैं दोस्तों मैच में भाई सब इंडिया ने ठोग दिये 254 रंड जी यां 20 ओवर में 234 region टोग दीए भाई स learn सेम Pich थे ऑं से सेम Pich के उन से 102 रंड मंगी बने भाई साब टीम इडिया ने अकेले मिलके 234 रंड टोग दिए दोनों टीमों मिल जो है 207 17 रंड होके थे 40 ओवरो में 217 रंडником थे आज खाली टीम इंडिया ही ने जो है उससे भी 18 रन जादा 25 रन धोग दिये और कौन-कौन में सूत्रधार बने भहिया इसके बने अपने अभिशेक शर्माजी जिन्होंने की पहले मैच में डख प्राप करी थी और अगले ही मैच में उन्होंने जो है 100 मार दिया और सो भी ऐसा व अगले में थार्ड हाइस जो है पास्टेस उन्हें अंडर मारा है सबसे ज्यादा फास्टेस किसका दोस्तों रोहित शर्मा का 35 वालों में शिलंका खिलाफ उसके बाद नंबर आता है स्काई का सूर्यकुमार यादव का उन्होंने 45 वालों में ठोका था वो भी शिलंका आता है और वो आता है केल रहूल का उन्होंने ठोका था वेस्ट इंडी से खिलाफ तो यह जॉइंट जो है वो फास्टेस थर्ड हो गए हैं जिन्हों इंडिया की तरफ से जिन्होंने की सिरफ मात्र 46 बोलों में जो है चक्का ठोका है अच्छा दोस्तों मैं मैच देख रह जैसे कि मैंने आपको का अभिशेख शर्मा ने पहले मैच में जीरो बनाया दूसरे मैच में जो है उन्होंने सो रन ठोक दिये 46 बॉल्स में 47 बॉल्स में भाई सब आउट हो गए हूँ रितुराज गायकवण ने भी exactly 47 बॉल्स ही खेल नहीं भाई सब लेकिन उन्होंने र 22 बॉलों में 48 बनाये यह तो शुकर करिए कि 20 ओवर पूरे हो वरना अगली बॉल पर उनका भी जो है वो हाफ सेंचरी हो जाती शुकर का करिए मतलब क्या लिए उनकी किस्मत खराब थी आखरी ओवर में इंकु सिंग ने लगातार भाहिया दो चक्के मारे तब जाके उनके दो-दो चैची चोड़ी और अपने प्लेयर भी पहले पहले सेट करके थे मत्सकाजा ने अभिशेक शर्मा की दो कैची चोड़ी और बैने जो है वह रितुराज गाइकवाड की दो-दो कैची चोड़ी तसर बताना यार इतने पैसे मिले ते तुम लोगों को जैशान में पक्का तुम्हें जो है कैची ड्रॉप करने लिए पैसे अफ़र कियोंगे अब यह तो देखो हो नहीं सकता कि आपको कैच देगा आप ही जो है वह कैच ड्रॉप करना आप ही के पास शौट आएगा तो पैसे तो भाईया पूरी की पूरी पूरी जिंबॉबे टीम को मिले तो थंदेगे रहुए चार-चार कैचिज कौन करता है यार वह भी सेम सेम प्लेयार की एगी प्लेयर जो है दो-ुदो कैचनि ड्रॉप कर रहा है मत्सकाजा ने अभिशेक شर्मा की जैसे मैंकर लेकिन तीन चक्के खाने के बाद भाइसा तीसरी चौथी और पांची बॉल पर लगातार अभिशेग शर्मा ने तीन चक्के ठोके उनके पूरे और मेरे खाल से उनके 19 या 20 रंड बने होंगे उसके बाद उन्होंने लास्ट बॉल पर फिर शॉट मारने ही कोश्च करी और मायर्स ने उनकी विकेट ले ली अच्छा मायर्स की अब बात करें भाईया दोस्तों तो मायर्स का आज का दिन जो है ना बहुत ही खराब रहा बहुत ही खराब एक आवर करने आई वह भाई साब और एक आवर में उन्होंने जो है 28 रंखा लिये बहुत ही बुरी तरीके से पिटे कैसे पिटे पहली बॉल पे उन्होंने वाइड बॉल फैंकी और उस पे जो है रिटुराज गाइकवाट स्ट्राइक पर थे उन्होंने बाई का सिंगल ले लिया उसके बाद स्ट्राइक पे थे अभिशेक शर्मा उन्होंने एक शौट माराज दो रन ले लिए उसके बाद भाई साब आया तुफान अभिशेक शर्मा का दूसरी बौल जो कि मतलब लीगली दूसरी बौल थी वैसे पीसरी बॉल थी उसके आया चकटा फिर उसके बाद लगता रहे दो चौके फिर उसके बाद चको फिर चौका तो ऐसे करो कटर टोंडल जो है 28 रंद खाए два पायर्स ने चलो यहां तब भी अगर बात हो जाती तो समझने आता भाईया मैच में आते ही जब बैटिंग आई उनकी पहली ही बॉल पर जो है वह आउट हो गए और किसकी बॉल पर आउट होए आवेश खान की आवेश खान का पहले ही आवर था उनकी दूसरी बॉल थी इनक इसके बाद मैं बात करूं तो पार्टनर्शिप की बात कर लेते हैं आज बहुत सारे रिकॉर्ड बने जैसे कि मैंने का ना कि थर्ड फास्टेस जो है यह अपने ट्वेंटी आयमें इनकी वह रही है एक सो सेंटेस रंगी यह भी इंडिया वर्सिस इंवाववे का जो है य एक सो तीन रं का रिकॉर्ड था यह उन्होंने तोड़के 177 का कर दिया है अच्छा एक और बात करें हां हाइस को जो है इंडिया का हाइस स्कूर था भाईया आज तक जिन्वाववे खिलाफ 185 रंस वाज़ाद टीम इंडिया ने टीट्वेंटी है इतने कम खिलें मैच हुआ है यहां पर इस पिछ का जो हाइस स्कूर था ना वह बनाया था स्टेले में मौववे खिलाफ 229 रंस जो की रिंकू सिंग ने आखरी के जो दो बॉलें थी वीसमें ऑवर की पांच वी और छटी बॉल पे उस पे दो छक्के मार के जो भाई साब ये रिकॉर्ड को जो है वो दोस्तों 34 रंस पर पहुंचा भी है बहुत सारे रिकॉर्ड बने वहीं है आज तोटल 14 चक्के लगे हैं आज के मैच में हाला कि इंडिया ने पहले भी 14 चक्के मारे हुए है तो यह तो रिकॉर्ड नहीं है लेकिन हां अपने आप में देखा जाए तो में सिर्फ एक रन दिया और उन्होंने पहली विगेट लेली थी शुमन गिल की शुमन गिल आज क्लूलस में आ रहे थे बहुत जल्दी में थे वह चार बॉलों में दो रन मारे और वो आउट होए वही एक ऐसे क्लोते हैं बैच्पन जो की फेल हुए है आज की मैच में बन पर दोस्तों जो तारीफ की बात है देखो जो तारीफ बनती है वो तो बनती है नो डाउट शुरू में उन्होंने बहुत अच्छी जो है वो बॉलिंग करी थी अच्छा इतने पिटे है इतने पिटे है जैसे कि एक ओवर में 28 रन खाए आखरी के ओवर में भी अच्छे खासे बने हाँ इंडिया ने सिर्फ 40-7 रन माले थे भाई साब और एक रिकट गरीवी थी उन्हें की इंडिया की उसके बाद जो है इन्होंने अगले जो है इंडिया ने एक सो साथ रन ठोके और चौदा और में इंडिया का स्कोर था 147 रन साथ और में एक सो साथ रन ठोके और उसके छे और में जो है इंडिया ने 87 रन ठोके जो 15 अवर था ना उसमें रिंकु सिंग आये थे अभिशेक शर्मा जो आउट होगे थे 14 अवर की लास्ट बॉल पे तो 15 अवर में तो इंडिया ने सिर्फ 5 रन मारे थे लेकिन उस इसके बाद 16 से 20 में आवर में भाई साथ रिंकु सिंग ने और अपना रितुराज गायकवाण ने भूस भर दिया जिंबाबे में पांच अवर में तुमारी है और मार खाने के बारी तुमारी है और हम दिखाते हैं तुमें कि ITL में हम लोगों ने क्या सीखा है और कैसे खेलते हैं सबसे खराब खेलने का सबसे बुरा खेलने का आज रिकॉर्ड बना दिया है इस पिछ पे भी हाईस्ट का जिंबाबे खिलाब भी हाईस्ट का और अपने भी जो है वह हाईस्ट में मेरे खास से इंडिया के जो हैं तो हां दोस्तों इसके बाद में खेर बात करता हूं चतारा जो है इनके बॉलर 18 वावर कर रहे थे उसमें भाई सब रितुराज में 20 ठोके टोटल मतला 20 ठोके ते रितुराज में चौका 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 और फिर सिंगल लेटरली भूस रभा रखा था लेटरली भूस रिंकु सिंग ने 19 अवर भाईया चक्का मारा था जिसके जिसके बाद इंडिया के 200 पूरे थे इंडिया की बारी इंडिया ने जो है 204 ठोके और जैसा कि आने आपको भी बिताया कि मात्र 114 पे जो है जिम्वावे अलोट हो गई है मुकेश कुमार ने अपने पहली आवर में जो है पिछले मैच में भी उनकी विगेट ली थी पहले यह अच्छा अभिशेक शर्मा को भाईया सेकेंड ली आवर दे दिया इन्होंने च्वालीज बालों में सो मारे है इसने तो इसका अच्छा दिन अच्छा होगा भाईया तो इसको बालिंग देते हैं क्या पता विगेट और भाई साब ने जो है एक वाईड दी जिसका वाईड पर चौका गया तो वह वाईड के पांच रन समेच जो है 19 रन दे भाई साब ने बैनेट करके जो है इनके बैट्समेन है उन्होंने इनको ठोका कूप उस बन्हें नो बॉलों में जो है 26 रन मार दिये जिसमें की दो चक्के थे एक चक्का उन्होंने मुकेश को मारा और एक चौका जो है वो मुकेश को मारा और बाकी जो है एक चक्का और एक चौका उन्होंने जो है अपने अभिशेक को मारा अगर वो टिक जाता ना दोस्तों तो सही में 160-180 रन तक भी पहुंचा देता बट मैंस तो फिर लग रहा था कि यह लोग दोस्तों के आसपरस तो पहुन सकते हैं लेकिन उसके बाद आया अवेश खान का और बैनेट जो है वो चले गए उसके बाद जो है मुकेश कुमार ने जो है उनको लास्ट ऑब जो है था अगला और आया आवेश खान का उन्हों जैसा कि मैंने बताया मायर्स को जो है सेकंड बॉल पर आउट कर दिया सिकंदर रजा आए उन्हों ने भईया अपनी सेकंड बॉल पर थर्ड बॉल पर चौका मारा और ऑवर की लास्ट बॉल पर वह भी आउट हो के चलते बने तो फॉर्म फॉर्टी तू वन फॉर्टी इन 2.5 ओवर्स में 40 रन 8 विकेट थी और 4 ओवर्स में 47 रन पर 4 विकेट थी मात्र साथ वलों में 3 विकेट हो चुके थे उसके बाद दोस्तों कुछ ज़्यादा बताने के लिए है नि जिमववे ने वैसे पावर प्ले में अपना भी रिकॉर्ड बनाया है जिमववे ने इंडिया खिलते वे आज तर जो है वो मैक्सिम जो पावर प्ले में स्कोर किया था वो था 49 पर 2 उसको इन्होंने इंप्र कर रहे थे कि उसके बाद तो खैर क्योंकि स्पिनर्स जो है वह आए उन्होंने अपनी जो है वह नकेल कस्दी दस्वे आवर में जो है वाशिंग्टन सुंदर में केमबल की विकेट ली जो भी विश्णोई ने उनको कैच आउट किया हालांकि केमबल भी थोड़े टिके थ जो है तो काफी उन्होंने बांद लिया था रवी विश्णोई की आज भी काफी अच्छी जो है बॉलिंग थी दोस्तों आज भी अगर बात करें तो रवी विश्णोई ने चार और में मात्र 11 रन दियें और दो विक्टे लिए हैं आवेश खान ने तीन आवर में 15 रन दि दे दिया उनको कि ले भाईया तू भी बॉलिंग कर ले वह फिर पिटे तीन आवर में टोटल जो है अभिशेग ने 36 रन दिये तो 46 वालों अगर उन्होंने बनाए है तो तीन आवर में 18 वालों में 36 खाए भी है और टोटल जैसा कि मैंने आपको बताया भाईया मुकेश आई ऑज यहां और रियान पराग ने कवर किया था उन्होंने पांच रन दिये हैं मैच में कुछ था नहीं जब एक बार उनकी साथ विक्ते जो है वह अधर रन पे घर गई थी तो उसके बाद में कुछ खास बचा नहीं था एक सो तो चो उनतिस रन के आस पास जो है आसप आपको क्या लगता है मेरे इसाब से तो पूरा-पूरा match scripted था कि भाईया पहले match में आप जीतोगे ताकि viewership बढ़ सके viewership बढ़ाने के लिए पहला match इंडिया को जानबूच कर हरवाया गया दूसरा match इंडिया को अराम से संडे वाले दिन लोग देखें बैठकर इंजॉय करें और ऐसा लगे कि भाईया बदला ले लिया है इसके लिए है उनसे जो है खूब रन पिटवाए गए खूब रन मारे इंडिया वालों ने दोस्तों 34 रन ठोग दिये थर्ड आई इस पास्टेस जो है वो सेंचरी बना दी गई है दोस्तों कट चैनल पर नए है वीडियो को और बदीजिये ज्याव की यहीं से लाइसक इनल लोग लोग नहीं देख पाएomas अच्रिपशिप कल से कम से लुग नीट चेगोना ज्यादा होगी कल अगर लोग तो आज कम से कम 18 लोगों ने मैज देखा होगा मैं इस बात का दावे से बता सकता हूं आप लोगों की चलिए दोस्तों कमेट सेक्शन में कमें करें मुझे बताइए आप लोगों क्या लगता इसके बारे में अभी के लिए अलविदा धन्यवाद